अस्लाम अलीकुल मैं आपका बाश्वाम लप्ते वाला तो आज हादर हम लप्ते वाला पे तो आज जो मैं आपके लिए लेकर हैं वो HP 830 G5 और 440 G6 यह दो मोडल है हमाने पास सबसे पहले आ जाती है HP 830 G5 i5 830 Gb RAM और 256 GB SSD के साथ है यह यह बैकरेट कीबोर्ड है 1080p स्क्रीन के अंदर है और फिंगर प्रिंट के अंदर साथ है ठीक है तो अगर हम इसकी पोर्ट की बात करते हैं तो एक यूस्प पोर्ट इदर है दूसरे साथ प्रिंटे है यूस्प चार्जिंग पोर्ट पैसी इंटरनेट एच्टियम ऐच्टियम आई यूस्प पोर्ट और हैड़फून जैक यह वाले इसके अंदर पोर्ट है और यह बैकरेट कीबोर्ड है स्क्रिंग के अंदर आती है तो जो इसकी प्राइज यह आपको मेल जाएगी सेवेंटी थौजन के अंदर आई फाइफ एट और रडोस्टु चौपण के साथ सेमेटी फाइफ थाजन पी अपो यह यह और हमारे पास तक्रीबन तो इसके बाद है एचपी की है यह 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 8GB RAM, 256GB SSD के साथ है यह देखें यह देखें यह भी बैकराइट की बोर्ड एनेट इसके अंदर भी है तो अगर हम इसकी USB पोर्ट की बात करें USB पोर्ट इदर आगी उसकी इदर थी इसकी इदर आजगी है दूसी सर पर चार्जिंग टाइसपसी इंटरनेट यह दो पोर्ट इंदर और एक हैड़फून जाके है यह एच्पी की है प्रो बुक वह लीड़ बुक है यह प्रो बुक है तो जो इसकी प्राइज है यह भी आपको मिल जाएगी इसके बाद भी इसी तरह हमारे पास और भी पीस क्वाटिटी में वैलेबल है लिस्टर का आप देशकते हो फिर यह एच्पी किया जबती है है एच्पी फोर ठल्टी जी फाइब आई थरी सेवन देशन के साथ है यह देखिए यह कि इनकी कंडिशन है जो वह थुछ सिराप है लेक्टीन यह कि यह प्राइज भी इसकी कंडिशन की वज़े से का मैंने तो यह जो मोडल है ना इस तकरिबर फॉर्टी फाइव फॉर् मिल जाएगा थर्टी सेवन हजन के अंतर आर दोसे छपन के साथ और यह हैब्र स्टोरिज वाला मोडल है यह 32GB RAM 1TB की SSD और 1TB की HDD support करता है तो इसके अंदर जो हमारे पास पीस वैलेबल है तो इसी तरह हमारे पास और भी काफी स्टोक पड़ा है आप पोल करके पूछ सक करते हो ठीक है इंशालोग और भी हम वीडियो बनाया करेंगी जिस तरह भी जो भी स्टोक आ रहा है नया-nया हम उसके रोज वीडियो बनाते हैं तो जो यह लोकेशन है यह फीस सेंटर गे नंबर बन के साथ जिद्धा फीस सेंटर की पार्किंग थी उधर एक नया करने और बैल बटन करने कि जितनी भी अगली वीडियो है वह आप तक पॉंच्टे रहें और आप अच्छे छे लाप्तुब लिखते रहें तब तक के लिए ज्यादर चाहते हैं खुदा अपना ख्यार रखिएगा